हेलो गाइस, नमस्कार, मैं हूं अखिलेश आपका दोस्त, और आप सभी का स्वागत है आपके अपने satechnicalresearch YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि UP Anganwadi Bharti निकल चुकी है गाइस, तो ऑनलाइन शुरू हो गया है। तो कौन-कौन इस फॉर्म में आवेदन कर सकता है, आवेदन करने का क्या प्रोसेस होगा, क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं और फॉर्म फिल करके ऑनलाइन आपको दिखाने वाला हूं गाइस। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें गाइस। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
पहले गाइस आपको अपने मोबाइल में, कंप्यूटर में या लैपटॉप में कोई भी एक इंटरनेट ब्राउज़र ओपन कर लेना गाइस। जैसे कि मैं क्रोम ओपन कर ले रहा हूँ। जैसे ही आप क्रोम ओपन कर लेते हैं उसके बाद आपको आ जाना है सर्च बार में। सर्च बार में आने के बाद गाइस आपको टाइप करना है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। जैसे ही गाइस आप इतना टाइप कर लेते हैं उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब आपको फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक कर देना है गाइस। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाती है गाइस। उसके बाद गाइस आपको आ जाना है लेटेस्ट जॉब में। जैसे आप लेटेस्ट जॉब में आते हैं तो आपको उसमें मिल जाएगा UP Anganwadi Bharti ऑनलाइन फॉर्म, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे गाइस आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, इस फॉर्म की जो एप्लीकेशन जारी डेट है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज है और इसकी गवर्नमेंट फीस कोई भी नहीं है, जीरो है, चाहे वो ओबीसी हो, जनरल हो या एससी एसटी हो गाइस। अगर एज की बात करें तो 18 एज मिनिमम होनी चाहिए और 35 ईयर लास्ट है मैक्सिमम एज। अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप टेन प्लस टू पास हो गाइस। उसके बाद देख सकते हैं कि जितने ज़िला हैं, ज़िले में जितनी वैकेंसी वो सारी डिटेल आपको दी गई है गाइस। उसके बाद इस पेज को ऊपर की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना है गाइस। जैसे ही गाइस स्क्रॉल कर देते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा। अब आपको गाइस अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा, उसके जस्ट सामने आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, रजिस्ट्रेशन और लॉगिन। अगर आप रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं तो लॉगिन करेंगे, अगर अभी तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है गाइस। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो। अब आपको गाइस सबसे पहले आपको अपना नाम फिल कर देना है इंग्लिश में, जो भी नाम आपके मार्कशीट पे होगा। उसके बाद आपको फादर्स नेम फिल करना है। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट चूज करना है। डिस्ट्रिक्ट चूज करने के बाद गाइस आपको मोबाइल नंबर डालना है, जो भी मोबाइल नंबर आपका एक्टिव हो। उसके बाद आपको आधार नंबर फिल करना है। आधार नंबर फिल करने के बाद गाइस आपको ईमेल आईडी फिल करना है। उसके बाद आपको कैप्चर मिलेगा, कैप्चर फिल करना है गाइस। उसके बाद आपको रजिस्टर पंजीकरण पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप रजिस्टर पंजीकरण पर क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आती है, उस ओटीपी को आपको फिल करना है गाइस। उसके बाद आपके सामने लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा गाइस। जैसे ही लॉगिन पेज में आएंगे तो आपको गाइस अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो मोबाइल नंबर आप रजिस्ट्रेशन किए होंगे। उसके बाद गाइस आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन पे आप क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पे दोबारा से एक ओटीपी जाती है, उस ओटीपी को आपको फिल करना है गाइस। जैसे ही आप ओटीपी फिल कर देते हैं उसके बाद आपको कैप्चर फिल करना होगा गाइस। नीचे जैसे ही आप कैप्चर फिल कर देते हैं उसके बाद आपको वेरीफाई ऑब्लिक सत्यापन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही गाइस आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपका लॉगिन पेज ओपन हो जाता है गाइस। तो सबसे पहले गाइस आपको अपना जनपद चूज कर लेना है, जो भी जनपद आपका हो। उसके बाद आपको परियोजना चूज कर लेना है। ओके गाइस, जो भी आपका हो। उसके बाद आपको अपना शहरी या ग्रामीण क्षेत्र चूज कर लेना है। अगर आप शहरी से आते हैं तो शहरी, ग्रामीण से आते हैं तो ग्रामीण। उसके बाद गाइस आपको अपना ग्राम पंचायत चूज कर लेना है। ग्राम पंचायत चूज करने के बाद गाइस आपको अपना न्याय पंचायत देना है, न्याय पंचायत का नाम। उसके बाद गाइस आपको रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र का नाम यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नो डेटा फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, उसी को चूज कर लेना है गाइस। उसके बाद आपको यहाँ पे श्रीमती वाले ऑप्शन पे चूज करेंगे, यानी कि आवेदक का हिंदी में नाम। यहाँ पे गाइस अगर आप मैरिड हैं तो श्रीमती चूज करेंगे, अगर अनमैरिड हैं तो कुमारी। उसके बाद गाइस आपको अपना नाम हिंदी में फिल कर देना है। अगर आपके फ़ोन में हिंदी कीवर्ड नहीं इंस्टॉल है तो आपको एक हिंदी ऐप डाउनलोड करना होगा, या फिर आप गूगल पे जाके गूगल इनपुट से डायरेक्ट हिंदी टाइप करके यहाँ पेस्ट कर सकते हो गाइस। उसके बाद आवेदक का अंग्रेजी में नाम फिल करना है। उसके बाद फादर्स नेम फिल करना है। फादर्स नेम फिल करने के बाद गाइस आपको मदर्स नेम फिल करना है। उसके बाद अगर मैरिड रहेंगे तो आपको पति का नेम फिल करना है गाइस, यानी कि हस्बैंड नेम। उसके बाद गाइस आपको डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेनी है। डेट ऑफ बर्थ चूज करने के बाद गाइस जैसे ही सारी डिटेल आप फिल कर लेते हैं गाइस, उसके बाद आपको एक अगला का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो अगला पेज है वो ओपन हो जाता है, यानी कि अब आपको अपना व्यक्तिगत विवरण फिल करना है गाइस। तो आपको अपना श्रेणी में आना है और यहाँ पे आपको अपना चूज कर लेना है जो भी आपका हो, अनपिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, जो भी आपका हो गाइस। उसके बाद गाइस आपको उपश्रेणी चूज कर लेना है। उपश्रेणी में जैसे कि अगर आप दिव्यांग हैं या स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित हैं तो, अन्यथा आपको कुछ नहीं चूज करना है।
उसके बाद गाइस आपको आवेदका की वर्तमान स्थिति, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आप विधवा हैं तो विधवा, तलाकशुदा है तलाकशुदा, या फिर आप अन्य चूज करेंगे। एक बात ध्यान रहे गाइस, आप जिस ग्राम पंचायत के निवासी होंगे सिर्फ उसी ग्राम पंचायत से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे निवास प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या डालना है और उसके बाद आपको निवास प्रमाण पत्र आवेदन क्रमांक डालना है। दोनों में डिफरेंस होता है गाइस। आपका निवास प्रमाण पत्र क्रमांक वो होता है जब आपका जनरेट हो जाता है, यानी कि निवास आप अप्लाई करते हैं, निवास जब बन जाता है उसमें आपको प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या दिया जाता है और निवास के लिए जब आप आवेदन करते हैं वो आवेदन नंबर होता है गाइस। उसके बाद सेम ऐसे जात में फिल कर लेंगे, ऐसे आय में आप फिल कर लेंगे आवेदन क्रमांक और आय प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या गाइस। जैसे ये सारे डिटेल आप फिल कर लेते हैं उसके बाद आपको दोबारा से अगला वाले स्टेप पे क्लिक करना है। जैसे ही गाइस आप अगला वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने शैक्षिक योग्यता का डिटेल फिल करनी होती है गाइस।
यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है गाइस, यानी कि अगर आप इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा वो टेन प्लस टू मांगा है, बट अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं या आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आपको सारी डिटेल फिल कर देनी है। जब आप नोटिफिकेशन सही से पढ़ेंगे तो उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है गाइस कि आपको सारी डिटेल ऐड करनी है। अगर आप स्नातक या परास्नातक भी किए हैं तो उसके जो आपके क्रमांक होंगे वो ऐड होंगे आपके मेरिट लिस्ट में गाइस। तो आपको सबसे पहले अपना हाई स्कूल की डिटेल डाल देनी गाइस। सबसे पहले आपको अपने विद्यालय का नाम डालना है जिस विद्यालय से आप किए होंगे गाइस हाई स्कूल। उसके बाद गाइस आपको बोर्ड का नाम डाल देना है, जो भी बोर्ड आपका होगा। उसके बाद आपको उत्तीर्ण वर्ष डाल देना है गाइस। उसके बाद आपको पूर्णांक डाल देना गाइस, यानी कि 600 का होगा तो 600, 500 का होगा तो 500 गाइस। उसके बाद गाइस उसमें आप कितने अंक पाए वो आपको डालना है। उसके बाद आपको प्रतिशत डाल देना है गाइस। उसके बाद गाइस आपको मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करनी है और हाई स्कूल प्रमाण पत्र। अभी लेटेस्ट में जो मार्कशीट आती है उसमें मार्कशीट और प्रमाण पत्र दोनों साथ में होता है, तो यानी कि वही चीज़ आपको हाई स्कूल मार्कशीट में अपलोड करना, वही चीज़ प्रमाण पत्र में। अगर गाइस आप 2010 के पहले किए होंगे हाई स्कूल तो आपके पास दो होगा, मार्कशीट अलग होगी और प्रमाण पत्र अलग होगा। तो गाइस दोनों का यहाँ पे अलग-अलग अपलोड होगा। तो गाइस जैसे मैं मार्कशीट अपलोड कर दे रहा हूँ। उसके बाद गाइस आपको अपना इंटर की डिटेल फिल कर देनी है। उसके बाद आपको अपना you board डाल देना है गाइस, बोर्ड का नाम डाल देना। उसके बाद आपको उत्तीर्ण वर्ष डाल देना है। उसके बाद आपको पूर्णांक डाल देना है गाइस। उसके बाद प्राप्त अंक डाल देना है।
उसके बाद गाइस सेम आपको इंटरमीडिएट में वही चीज़ अपलोड करना है, मार्कशीट, और अगर सन 2010 के पहले की है तो मार्कशीट अलग और मार्क सर्टिफिकेट अलग। जैसे गाइस ये सारी डिटेल आप फिल कर लेते हैं, उसके बाद आपको दोबारा से अगला वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही उस पर आप क्लिक करते हैं गाइस तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है। यानी कि गाइस अब आपको यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करनी है और सिग्नेचर अपलोड करनी है। अगर आपको गाइस सिग्नेचर में केबी बनाने में या फ़ोटो में या डॉक्यूमेंट में केबी बनाने में प्रॉब्लम आती है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जहां से जाके आप डायरेक्ट अपने फ़ोटो की डॉक्यूमेंट की केबी बना सकते हैं गाइस बहुत ही आसानी से। तो गाइस चूज वाले फाइल पे क्लिक करना और फ़ोटो आपको चूज कर लेना गाइस। उसके बाद आपको सिग्नेचर चूज कर लेना है। जैसे ही ये सारी डिटेल फिल कर देते हैं उसके बाद आपको दोबारा से जैसे ही ये सारी डिटेल आप फिल कर लेते हैं गाइस, फ़ोटो अपलोड कर देते हैं, सिग्नेचर अपलोड कर देते हैं, उसके बाद दोबारा से आपको अगला वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके सामने एक घोषणा का फॉर्म मिलेगा गाइस, तो आपको उसके सामने छोटा सा एक बॉक्स मिलेगा, उस पर आपको टिक कर देना है, क्लिक कर देना है। जहाँ पे लिखा होगा गाइस मैं घोषणा करती हूँ कि मैंने उक्त पद से संबंधित प्रकाशित विज्ञापित को ध्यानपूर्वक पढ़ा है। जैसे ही ये सारी चीज़ आप फिल कर लेते हैं गाइस, उसके बाद आपको अगला वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको क्या करना है गाइस, इस फॉर्म का आपको एक प्रिंट आउट ले लेना है, यानी कि रख लेना है, ताकि जब भी वक्त ज़रूरत पे काम आएगा। ओके गाइस, उसके बाद गाइस आपको अगला वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो फॉर्म है वो सफलतापूर्वक कंप्लीट हो जाता है, यानी कि जो आपका फॉर्म है वो कंप्लीट फिल हो जाता है। उसके बाद गाइस आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। तो गाइस ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें गाइस। अगर आपको फॉर्म फिल करने में कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, इंस्टाग्राम, फेसबुक। ओके गाइस, वहाँ पे आपको ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सारा कुछ मिल जाएगा, जहाँ से जाके आप कॉल भी कर सकते हैं गाइस। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में।